नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहाँ पे कम्युनिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि आज शाम की कारोबारी सत्र में कौन सी कृषि फसल किस भाव पर कारोबार करती हुई नजर आ रही है और उस उन पर जानकारों का क्या कहना है कि आज कम्युनिटी बाजार कैसा देखने को मिल रहा है और आगे जाके किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी के साथ कारोबार दर्ज किया जा सकता है, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। शुरू करते हैं यहाँ पे सबसे पहले कैसा सीड से। हम देख रहे हैं कि यहाँ पे कैसा सीड का अक्टूबर वायदा इकसठ सौ बारह पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, पौने एक फीसदी की तेजी के साथ। आज हम देख रहे हैं कि कुछ ट्रेडिंग सेशंस के बाद, मान के चलिए लगभग एक हफ्ते की ट्रेडिंग ट्रेडिंग के बाद कैस्टर की जो कीमतें हैं उनके अंदर अब एक कुछ रिकवरी बनती हुई नज़र आ रही है। हमने कैस्टर सीड की कीमतों को छियासठ सौ, सड़सठ सौ के भी ऊपर जाते हुए देखा है, लेकिन फिर वहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग का दौर देखने को मिला था। दरअसल कैस्टर में एक ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली दर्ज की जा रही थी फंडामेंटल्स मजबूत होने के बावजूद। आपको बता दें कि इस साल कैस्टर की बुआई कम देखने को मिली है और जो प्रोडक्शन है वो भी कम ही रहने का अनुमान जताया जा रहा है, क्योंकि पिछले साल कैस्टर का जो बाज़ार था, कैस्टर की जो कीमतें थी वो काफ़ी ज़्यादा टूटती हुई नज़र आई थी। दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार इसी दायरे में कैस्टर की खरीद होती हुई नज़र आई थी, जिसकी वजह से इस बार किसानों ने कैस्टर की बुआई कम करी और उसी का नतीजा है कि कैस्टर का जो उत्पादन है वो कम देखने को मिलेगा। ओवरऑल रुझान कैस्टर की कीमतों में तेजी का ही है, क्योंकि अभी एक्सपोर्ट डिमांड भी देखने को मिल रही है। कैस्टर की घरेलू इंडस्ट्रियल डिमांड के साथ साथ एक्सपोर्ट डिमांड यानी कि निर्यात मांग भी देखने को मिल रही है, जो कैस्टर की कीमतों को आगे और तेजी की ओर ले जाती हुई नजर आ सकती है। कैस्टर की कीमतों में तिरसठ सौ से लेकर चौंसठ सौ के लेवल्स अभी जानकार बता रहे हैं कि हाल फिलहाल में देखने को मिल सकते हैं। तो कैस्टर की कीमतों में निचले स्तर पर खरीदारी करके चला जा सकता है। बात करें यहाँ से अगर चने की, तो चने का अक्टूबर वादा देख रहे हैं कि बावन सौ सत्तर पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है और बावन सौ पिछहत्तर का हाई लगा चुका है। पौने एक फीसदी की तेजी चने के अक्टूबर वायदे के अंदर बनती हुई नजर आ रही है। हम देख रहे हैं कि चना का अक्टूबर वायदा आज भी बावन सौ के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा है। और बात करें अगर हाजिर बाज़ार की, तो आपको बता दें कि हाजिर बाज़ारों के भी अंदर चने की जो कीमतें हैं वो एमएसपी से ऊपर ही देखने को मिल रही हैं। आपको बता दें कि साल दो हज़ार बीस इक्कीस में साल 2020-21 में चने की जो एमएस चने के जो उत्पादन का अनुमान लगाया जा रहा है वो लगभग एक सौ उन्नीस दशमलव नौ लाख टन का लगाया जा रहा है। वहीं पे आपको बता दें कि चने की कीमतों में हमने इस हफ्ता के शुरुआती दिनों में एक सीमित दायरे में भी कारोबार होता हुआ देखा था, जो कि सरकार द्वारा दालों पर स्टॉक लिमिट और दालों का आयात होने की खबरों के चलते देखने को मिला था, जिससे कि दालों में जो दलहन बाजार में हमने एक हल्की नरमी आती हुई देखी थी और उसी का ही रिजल्ट है कि चने की कीमतों में अभी एक सीमित दायरा देखने को मिल रहा है डिमांड होने के बावजूद। हम देख रहे हैं कि फेस्टिवल सीजन की यहाँ पर डिमांड है, त्योहारी डिमांड भी है, तब भी चने की जो कीमतें हैं वो उछाल में देखने को नहीं मिल रही हैं। आपको बता दें कि जैसे अभी श्राद्ध है, नवरात्रे हैं, दिवाली है, तो अभी चने की जो कीमत, चने की जो डिमांड है वो बढ़ने वाली है। अभी जैसे ही त्यौहार और नज़दीक आते हैं, चने की कीमतों में कुछ खरीदारी बनती हुई नज़र आ सकती है और चने की कीमतों में कुछ एक हल्की फुल्की तेज़ी और देखने को मिल पाएगी। लेकिन आपको बता दें कि जब से हमने देखा है कि मानसून फिर से सक्रिय हुआ है, मौसम की गतिविधियां एकदम से तेज होती हुई नज़र आई हैं, तब से हमने देखा है कि जो जानकार हैं, जो विशेषज्ञ हैं, वो बता रहे हैं कि दालों की जो अगली बुआई होगी वो अच्छी होती हुई नज़र आएगी, जिससे दालों की कीमतों पर एक प्रेशर बनता हुआ नज़र आएगा और उसका असर चने की कीमतों पर भी पड़ता हुआ नज़र आ सकता है। अभी जो सेंटिमेंट बना है मार्केट में दलहन बाजार को लेकर, चने को लेकर, इसकी वजह से चने में भी अभी एक गिरावट का माहौल देखने को मिल रहा है। चने की कीमतों में अभी ऐसा हो सकता है कि थोड़ी बहुत गिरावट रहे या फिर एक सीमित दायरे में कारोबार हफ्ता दस दिन यूं ही चलता रहे। जब चने के अंदर एक करेक्शन वाला माहौल बनेगा, फिर चने के अंदर निचले स्तर से खरीदारी बनती हुई नजर आएगी, जो चने की कीमतों को अभी फिर एक बार फिर से तेजी की ओर लेके जाएगी। चने के बाद बात करें यहाँ से अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल का दिसंबर वादा देख रहे हैं पच्चीस सौ तेरह पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। आधे फीसदी की तेजी बिनौला खल के दिसंबर वादे में बनती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि बिनौला खल में, बिनौला खल की कीमतें हमने नीचे में तेईस सौ तक जाते हुए देखी थी और फिर वहां से खरीदारी बनी थी, तेईस सौ के नीचे नहीं गई थी बिनौला खल की कीमतें, बाईस सौ का लेवल दिख-, नहीं दिखाया था, तेईस सौ पर गई थी और फिर वहां से एकदम से खरीदारी देखने को मिली। हालांकि बिनौला खल की जो कीमतें हैं वो बत्तीस सौ के लेवल से टूटती हुई नजर आई है। लगभग नौ सौ पॉइंट की गिरावट हमने बिनौला खल में आती हुई देखी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बैठती है। आपको बता दें कि कॉटन में जो फंडामेंटल्स बनते हुए नजर आए थे गिरावट वाले, उसके चलते बिनौला खल की कीमतों में एक गिरावट देखने को मिली थी। और दूसरा सोया मील इंपोर्ट होने का असर भी, सोया मील का इंपोर्ट होने का असर भी बिनौला खल की कीमतों पर पड़ता हुआ नजर आया था, जिसकी वजह से बिनौला खल में हमने गिर-, एकदम से गिरावट आती हुई देखी। और दूसरा अभी बिनौला खल में हमने देखा है कि चौबीस सौ के बाद से बिनौला खल की कीमतों ने पच्चीस सौ का लेवल पकड़ लिया है। पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से बिनौला खल की जो कीमतें हैं वो पच्चीस सौ के ऊपर कारोबार करती हुई नजर आ रही हैं। और अब जानकार यहाँ से बता रहे हैं कि बिनौला खल में अभी हाल फिलहाल में हफ्ता डेढ़ हफ्ता के अंदर सौ से डेढ़ सौ पॉइंट की तेजी अभी और बनती हुई नजर आ सकती है। तो बिनौला खल में अभी एक छुटमुट खरीदारी बनती हुई नजर आ सकती है।
बात करें यहाँ से अगर मसालों की, तो मसालों में देख रहे हैं कि धनिया का अक्टूबर वायदा छिहत्तर सौ अस्सी पर है, पौने एक फीसदी की गिरावट के साथ। जीरे का अक्टूबर वायदा चौदह हज़ार दो सौ दस पर है, मामूली सी हल मामूली सी तेजी है, बहुत ही मामूली सी। और बात करें haldi की, तो haldi का अक्टूबर वायदा इकहत्तर सौ बहत्तर पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, दो फीसदी की गिरावट के साथ। हम देख रहे हैं कि आज भी मसाला मसालों का वायदा बाजार ncdex पर अभी एक गिरावट के साथ कारोबार करता हुआ नज़र आ रहा है। आपको बता दें कि मसालों के जो फंडामेंटल्स हैं वो मजबूती की ही ओर हैं, लेकिन अभी हाल फिलहाल में मसालों की जो कीमतें हैं उनमें एक ऊपरी स्तर से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। मसालों की कीमतों में अभी ये जो गिरावट, ये जो हल्की नमी वाला माहौल है, ये छोटी अवधि के लिए अभी कुछ दिन तक जारी रह सकता है, लेकिन लंबी अवधि में मसालों में तेज़ी का ही रुझान है। dhaniya, haldi और jeera इनमें लंबी अवधि में जानकार अभी तेज़ी ही बता रहे हैं। और वैसे बात करें एक्सपोर्ट की, तो जो निर्यात मांग है मसालों की ठीक ठाक ही देखने को मिल रही है। अभी बीच में थोड़ी कम होती भी नज़र आई थी क्योंकि मसालों की कीमतों में एकदम से उछाल देखने को मिला था एक्सपोर्ट डिमांड होने की वजह से, और घरेलू स्तर पर भी एकदम से मसालों की कीमतों में उछाल आया था डिमांड की वजह से। लेकिन ऊपरी जो जब लेवल्स ज़्यादा हो गए, जब मसालों की कीमतें ज़्यादा उछाल मारने लगी तो ऊपरी ऊपरी स्तर पर निर्यात मांग भी थोड़ी घटती हुई नजर आई और घरेलू स्तर पर भी जो मांग थी वो भी घटी है, जिसकी वजह से मसालों में हम अभी हाल फिलहाल में अभी एक नरमी आते हुए देख रहे हैं। ओवरऑल रुझान मसालों में लंबी अवधि में तेजी का ही है। मसालों के बाद बात करें यहाँ से अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो देख रहे हैं कि ग्वार गम का अक्टूबर वायदा 9605 पर है, आधे फीसदी की गिरावट के साथ, और ग्वार सीड का अक्टूबर वायदा अट्ठावन सौ तिरालीस पर है, मामूली सी करेक्शन के साथ, मामूली सी तेजी के साथ। हम देख रहे हैं कि ग्वार गम आज भी 9600 के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा है और ग्वार सीड आज भी अट्ठावन सौ का लेवल दिखला रहा है, अट्ठावन सौ के घरों में कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है ग्वार सीड का अक्टूबर वायदा। आपको बता दें कि ग्वार में जानकार अभी भी तेजी का रुझान बता रहे हैं और इंडस्ट्रियल डिमांड है, एक्सपोर्ट डिमांड है। और आपको बता दें कि जुलाई 2021 के मुकाबले अगस्त 2021 में जो ग्वार का जो एक्सपोर्ट है, भारत का, भारत से जो एक्सपोर्ट हो रहा है उसमें तेज़ी देखने को मिली है और पिछले साल के मुकाबले भी समान अवधि की बात करें तो उसमें भी तेज़ी है। शिपमेंट्स भी ठीक ठाक ही देखने को मिल रहे हैं ग्वार के और इंडस्ट्रियल डिमांड भी है ग्वार की, ज़्यादा तो नहीं है लेकिन ठीक ठाक देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से ग्वार की जो कीमतें हैं उनमें तेज़ी दर्ज की जा सकती है आने वाले दिनों में। अभी कुछ ट्रेडिंग सेशंस में ग्वार की कीमतें तेज़ी की ओर जाती हुई नज़र आ सकती हैं। और बुआई तो हुई नहीं है इस बार, इसलिए प्रोडक्शन भी जो पहले वाला ही है वही यूज़ हो पा रहा है। और हमने ग्वार की कीमतों को बीच में ग्यारह हज़ार के ऊपर भी जाता हुआ देखा था, लेकिन फिर उसके बाद से वो लेवल्स देखने को नहीं मिले हैं। लेकिन जानकार अभी भी ग्वार में ग्वार को लेकर पॉजिटिव ही हैं और अभी हाल फिलहाल में जानकार जो बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि ग्वार की कीमतें एक बार फिर से दस हज़ार के पार जाती हुई नज़र आ सकती हैं और ग्वार सीड छः हज़ार के पार। तो ग्वार में निचले स्तर पर जानकार अभी खरीदारी की सलाह दे रहे हैं।
बात करें यहाँ से अगर एडिबल oil कॉम्प्लेक्स की खाद्य तेलों की, तो देख रहे हैं कि sarson का अक्टूबर वायदा 8707 पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, सवा एक फीसदी की तेजी है। refined soya तेल का अक्टूबर वायदा 1315 पर है, डेढ़ फीसदी की तेजी के साथ। और सोयाबीन का बात करें तो सोयाबीन का अक्टूबर वायदा इकसठ सौ बत्तीस पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, बासठ सौ का हाई लगा चुका है, सवा दो फीसदी की तेजी सोयाबीन के अक्टूबर वायदे में भी बनती हुई नजर आ रही है। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे खाद्य तेलों में sarson की। तो sarson में हमने इस कारोबारी सप्ताह में sarson की कीमतों को 8400, 8300 के भी लेवल्स पर जाते हुए देखा था। सीधे 8800 से 8300, 8400 तक टूटती हुई नजर आई थी। वो इसलिए नहीं हुई थी कि जो फंडामेंटल्स हैं वो कमज़ोर हुए थे, दरअसल ऊपरी स्तर से एक मुनाफा वसूली देखने को मिली थी वायदा बाजार के अंदर। और दूसरा, sarson की जो कीमतें हैं हाजिर मंडियों के अंदर वो भी 9000 के पार जाती हुई नज़र आ चुकी हैं, 9400, 9500 इस लेवल पर देखने को मिल रही हैं, जिसकी वजह से जैसे ही कीमतें तेज हुई sarson दाने की मंडियों के अंदर तो किसानों ने अपनी sarson की जो आवकें हैं वो थोड़ी बढ़ा दी थी। किसान ज़्यादा sarson लेकर आने लग गए थे और जब ज़्यादा आवकें हुई तो sarson में एक हल्का सा नरमी का रुझान देखने को मिला था, क्योंकि आवकें ज़्यादा हो गई थी, जिसकी वजह से इसका असर घरेलू वायदा बाज़ारों पर भी पड़ता हुआ नजर आया और दूसरा प्रॉफिट बुकिंग भी बनती हुई नजर आई। तो दोनों का ही इम्पैक्ट हमने वायदा बाज़ारों की कीमतों पर आते हुए देखा था, जिसकी वजह से sarson में एक हल्की फुल्की गिरावट दर्ज की गई थी। ओवरऑल रुझान sarson की कीमतों में तेजी का ही है। आपको बता दें कि sarson का स्टॉक बहुत ही कम बचा है, लगभग 30 लाख टन का स्टॉक बचा हुआ है अभी पूरे देश भर में, जिसमें से भी जो खपत अभी भी जारी ही है। और जो बाज़ार के बड़े जानकार हैं sarson के, वो भी सरकार को यही सलाह दे रहे हैं कि सरसा कि सरकार को वक्त रहते sarson की बिजाई, sarson की अगली बिजाई के लिए जो नया अगला सीज़न होगा उसके लिए अभी से ही बीज के पुख्ता इंतज़ाम कर लेने चाहिए, जिससे कि सोयाबीन के बीजों की किल्लत वाला हाल sarson की बिजाई के वक्त ना हो कि बीज है नहीं और किसानों को महंगे दाम पर बीज लेकर बुआई करनी पड़ रही है, और जब खरीद और जब बिकवाली का समय आता है, अपनी उपज बेचने का समय आता है mandi में, तब आयात करके किसानों के जो रेट हैं उपज के वो गिरा दिए जाते हैं। इसलिए जो बड़े विशेषज्ञ हैं sarson बाज़ार के, वो पहले ही बता रहे हैं, पहले ही सलाह दे रहे हैं सरकार को कि पहले से ही अपना इंतज़ाम करके रखे। और दूसरा जो किसान है वो भी मंडियों के अंदर अब एक बार फिर से sarson की आवकें कम लेकर आ रहे हैं, उपज कम लेकर पहुंच रहे हैं, जिसकी वजह से sarson की कीमतों में तेज़ी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि sarson की कीमतें जानकार अभी बता रहे हैं कि sarson की कीमतें 9000 तक जाती हुई नज़र आ सकती हैं। हाजिर बाज़ारों में हमने पहले ही देख लिया, वायदा में भी जानकार अभी यही उम्मीद लगा के बैठे हैं। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि वायदा बाज़ारों के अंदर भी sarson की जो कीमतें हैं उनमें तेज़ी दर्ज की जा सकती है, 9000 तक जाता हुआ नज़र आ सकता है sarson का वायदा बाज़ार। और अगर जैसे कि हम देख रहे हैं कि हाजिर के अंदर sarson की कीमतें फिर से बढ़ चुकी हैं, लगातार बढ़ोतरी ही देखने को मिल रही है, घट नहीं रहा है sarson का दाम। इसकी वजह से जो sarson तेल है वो भी और महंगा होता हुआ नज़र आ सकता है। और अगर जो अभी इस समय देश में sarson का स्टॉक मौजूद है जो कि 30 लाख टन का है, अगर वो भी ख़त्म हो जाता है या फिर उसमें भी किल्लत महसूस की जाती है, धीरे धीरे ज़्यादा खपत बढ़ती है, तो जो sarson का तेल है वो और भी ज़्यादा महंगा बिकता हुआ नज़र आएगा। एक बार फिर से देखेंगे कि दो सौ रुपये के पार एक बार फिर से sarson तेल जाता हुआ नज़र आएगा। तो sarson में ओवरऑल रुझान अभी तेज़ी का ही है। और जिस हिसाब से इस बार किसानों को sarson के दाम मिले हैं, किसानों का रुझान सिर्फ अब जो है, जो फोकस है किसानों का, पहले गेहूं और धान पर ज़्यादा रहता था कि अनाज है, नकदी फसल है तो नकदी आ जाएगी। अब किसानों का जो रुझान है वो तिलहन फसलों पर भी जुड़ा है की ओर बढ़ा है। और जो हाल फिलहाल में मंडियों में वायदा में कीमतें देखने को मिल रही हैं sarson की, अब उससे ऐसा ही अनुमान लगा रहे हैं बाजार के बड़े जानकार कि sarson की जो अगली बुआई होगी उसके अंदर इजाफा देखने को मिल सकता है। अगली सी, अगले सीज़न में sarson की जो बुआई होगी वो लगभग दोगुनी होती हुई नज़र आ सकती है। तो कीमतें अच्छी मिलने के साथ साथ किसानों को दोगुनी तीन गुनी कीमतें मिलने के साथ साथ जो भारत है वो भी खाद्य तेल की कीमत, खाद्य तेलों के अंदर आत्मनिर्भर की ओर बढ़ता हुआ नज़र आ पाएगा और ये किसानों की मेहनत का नतीजा होगा। बात करें sarson के बाद यहाँ से अगर सोयाबीन की, तो देख रहे हैं कि सोयाबीन का अक्टूबर वायदा इकसठ सौ के ऊपर कारोबार करता हुआ नज़र आ रहा है, बासठ सौ का हाई लगा चुका है। हम देख रहे हैं कि सोयाबीन के अंदर आज एक बार फिर से तेज़ी बनती हुई नज़र आई है। अक्टूबर वायदा के अंदर सवा दो फीसदी की तेज़ी है। refined soya तेल तेरह सौ सोलह पर है। आपको बता दें कि sarson का, sarson की किल्लत अभी भी महसूस की जा रही है और बारिश की गतिविधियाँ एक बार फिर से तेज हुई हैं, जिसकी वजह से किसानों की जो सोयाबीन है वो एकदम से ख़राब होती हुई नज़र आई है। जो खेतों में खड़ी हुई सोयाबीन थी किसानों की, जो वो अब कटाई करके mandi में लाने वाले थे, अब वो बारिश से तबाह हो गई है। कई जगहों पर सूखे की वजह से हुआ है, कई जगहों पर अतिवृष्टि की वजह से हुआ है। सोयाबीन को नुकसान ही हुआ है इस समय, इस बार भी। और रकबा बता रहे हैं कि लगभग पिछले साल के मुकाबले लगभग समान होता हुआ नज़र आया है, लेकिन किसानों का मानना है कि रकबा घटता हुआ नज़र आया है क्योंकि बीज इतना था ही नहीं कि बुआई इतनी की जा सके, और अगर बीज इतना होता तो किसान ऐसा मुद्दा ही नहीं उठाते। और कुछ मंडियों में ये भी सुनने को आया है कि जो व्यापारी हैं, जो mandi व्यापारी हैं, वो किसानों को अच्छा दाम नहीं दे रहे हैं सोयाबीन का। अब वो कैसे खेल कर रहे हैं वो मैं आपके साथ बता देता हूँ, आपके साथ जानकारी साझा कर देता हूँ।
पहले हम देखते हैं कि सोयाबीन की जब बिजाई का टाइम होता है, बुआई का वक्त समय था, तब किसानों के पास सोयाबीन का बीज उपलब्ध नहीं था। बीज क्यों उपलब्ध नहीं था? क्योंकि लगातार पिछले कुछ वर्षों से सोयाबीन की जो फसल है वो भारी बारिश की वजह से तबाह होती हुई नज़र आ रही थी, ख़त्म होती हुई नज़र आ रही थी। तो खपत के लिए भी इतना नहीं बचता था और ना ही बुआई के लिए, और जो बुआई जिससे होती रही, बुआई के लिए जो बचता था वो भी अच्छी क्वालिटी का नहीं बच रहा था। वही इस बार भी होता हुआ नज़र आया। इस बार जो बीज था सोयाबीन का वो बुआई के लायक नहीं था, लेकिन तब भी बुआई की गई और किसानों ने महंगा बीज खरीद कर, जो कि ब्लैक मार्केटिंग हो रही थी सोयाबीन के बीजों की, किसानों को बीज काफ़ी महंगे दरों पर दिया गया था। किसानों ने तीन गुना तक दाम भर के सोयाबीन के बीज खरीदा, उसकी बुआई करी और तब सोयाबीन के जो दाम थे वो ऊंचे थे, बोले जा रहे थे। सोयाबीन के सोयाबीन के बुआई के वक्त सोयाबीन की जो कीमतें थी वायदा बाज़ार में तेज़ी देखने को मिली थी उस समय। लेकिन फिर जब ये मार्केट में सेंटिमेंट्स बने कि सोयाबीन का रकबा कम हो सकता है और सोयाबीन की बिजाई के लिए सोयाबीन के बीजों की किल्लत है, तब सरकार ने सोयाबीन का कहीं से किसानों के लिए इंतज़ाम नहीं किया था कि जो सरकार है किसानों को बीज दे दे या फिर कहीं से इंपोर्ट करा ले। तब सरकार ने आयात नहीं किया और किसानों ने उस समय महंगा बीज खरीद कर बुआई कर ली। लेकिन अब सर्वेज भी किए जा रहे हैं सोयाबीन के खेतों के, आयात भी किया जा रहा है और अब ये बताया जा रहा है कि सोयाबीन की बुआई का जो रकबा है वो पिछले साल के मुकाबले लगभग समान हो गया है। ये उस समय की ये अब बताया जा रहा है जब किसान अपनी उपज लेके सोयाबीन की मंडियों में लेकर पहुंच रहा है बेचने के लिए। तब नहीं बताया था जब किसान समय जब किसान बुआई कर रहा था सोयाबीन की, उस समय फंडामेंटल्स तेजी की बना दिए थे। लेकिन जब किसान अपनी उपज सोयाबीन की मंडियों में लेकर पहुंच रहा है बेचने के लिए, तब हर चीज़ में बता दी जा रही है कि आयात भी किया जा रहा है, सरकार आयात भी कर रही है सोया मील का, और जो सोया मील का आयात भी कर रही है सरकार, और दूसरा जो रकबा है, रकबे के भी जो फिगर्स हैं, जो आंकड़े हैं, वो भी पहले साल के मुकाबले ठीक-ठाक ही बता दिए जा रहे हैं। पहले कम बताए थे, किसानों ने महंगा बीज लेकर बुआई कर ली, किसानों से पहले बुआई करवाई गई महंगे बीज खरीदवा कर, अब उन उनकी जो उपज है वो सस्ते दामों में खरीदी जा रही है। पहले तो कुछ मंडियों में किसानों से सुबह के वक्त तक ठीक-ठाक दाम पर सोयाबीन खरीदी जा रही थी, लेकिन फिर बाद में व्यापारियों की साजिश हुई कि दाम थोड़े कम करते हैं और फिर उसके बाद मंडियों में किसानों की सोयाबीन की उपज के दाम कम कर दिए गए। जो सोयाबीन पाँच हज़ार सात हज़ार की दर से खरीदी जा रही थी, उसी के दाम पैंतीस सौ रुपये चार हज़ार रुपये क्विंटल कर दिए। इस पर काफ़ी मंडियों के अंदर सुनने में आया कि किसानों ने विरोध जताया है, मंडियाँ का गेट बंद भी किया था और फिर जो किसान, जो मंडी अधिकारी थे उन्होंने व्यापारियों के बीच और किसानों के बीच सुलह करवाई थी कि आपस में मिलके काम करें। और फिर वही सोयाबीन जो पैंतीस सौ चार हज़ार रुपये पर खरीदी गई थी वो फिर से पाँच हज़ार सात हज़ार पर खरीदी जाने लगी और ये वही क्वालिटी की सोयाबीन थी जो किसानों ने सुबह के टाइम बेची थी, पहले बेची थी। तो फ़र्क कुछ नहीं था, फ़र्क सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने का था। किसान मेहनत करके कमाना चाहते हैं, बाकी लोग किसानों की मेहनत खाना चाहते हैं, जिसकी वजह से हमने सोयाबीन की कीमतों में अभी एक उठापटक का माहौल आते हुए देखा है। जो बिचौलिए होते हैं वो सारा मुनाफा हड़पना चाहते हैं, किसान उसे सस्ते में खरीद कर आगे तेज़ी में बेच देते हैं कि जब तेज़ी आती है, क्योंकि किसानों को अगली बुआई करनी पड़ती है, अगली फसल की, उन्हें अपना घर चलाना है, नकदी की कमी रहती है, जिसकी वजह से किसानों की मजबूरी हो जाती है कम दाम पर अपनी फसल को बेचना। लेकिन जो बिचौलिए होते हैं, बैग ठीक ठाक रहती है, पैसा भी ठीक ठाक रहता है, तो स्टॉक कर पाते हैं और तेज़ी में वो निकाल देते हैं। किल्लत महसूस करवा के जब तेज़ी दाम तेज़ हो जाते हैं तब अपनी जो उपज है किसानों से खरीदी हुई वो निकाल देते हैं। तब जो उपभोक्ता है आप जैसे और हमारे जैसे, उनको ये तेज़ी का दाम झेलना पड़ता है किसानों के साथ साथ। तो जो सरकार है, सरकार को इस पर कोई एक्शन उठाना चाहिए। आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये बात सरकार तक ज़रूर पहुंचाएं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाज़ार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कौन सी कृषि फसल किस भाव पर कारोबार करती हुई नजर आ रही है और उन पर एक्सपर्ट्स की क्या राय है। फिलहाल बाज़ारों की चाल में बस इतना ही। नमस्कार।